जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास नाइन का 2.2 का क्वेश्चन नंबर थ्री का फर्स्ट पार्ट। ओके, तो इसमें हमें दिया गया है थ्री एक्स प्लस वन और इसमें x की वैल्यू हमें रखनी है माइनस एक बटे तीन और ये रखने के बाद हमें ये बताना है कि क्या जो x की वैल्यू दी गई है ये इस बहुपदी का शून्य है या नहीं। ठीक है, तो इसको सॉल्व करने पर यदि ज़ीरो आता है तो इस बहुपदी का शून्य माइनस एक बटे तीन है। ओके, तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं। देखिए तीन एक्स यानी कि तीन, यहाँ पे हम रखेंगे x की वैल्यू जो हमें दी गई है माइनस एक बटे तीन और प्लस वन। अब इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। देखिए ब्रैकेट का मतलब है गुणा, तो तीन से तीन हमारा हो गया कैंसिल, है ना, तीन से तीन हो गया कैंसिल, क्या बचा माइनस वन प्लस वन, तो माइनस वन प्लस वन क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या आ गया, ज़ीरो। इसका मतलब तीन एक्स प्लस वन बहुपदी का शून्य है माइनस एक बटे तीन, क्योंकि हमारा आंसर आ रहा है ज़ीरो। ठीक है, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या दिया है इसमें, पाँच एक्स माइनस पाई और x is equal to चार बटे पाँच, यानी कि जहाँ x है वहाँ हम रखेंगे चार बटे पाँच। तो देखिए पाँच एक्स की जगह चार बटे पाँच माइनस पाई, फिर से ब्रैकेट है मीन्स गुणा हो रहे हैं तो तिरछा कट जाता है, पाँच से पाँच कैंसिल, हमारे पास क्या बचा चार माइनस पाई, तो इसलिए यहाँ पे शून्य नहीं आया, हमारा आंसर आया है चार माइनस पाई। तो पाँच एक्स माइनस पाई का शून्य नहीं है चार बटे पाँच, क्योंकि यहाँ पे हमारा आंसर आ रहा है चार माइनस पाई। यदि हमारा आंसर शून्य आता है तो x की दी हुई वैल्यू इसका शून्य है, अन्यथा नहीं है। तीसरा नंबर देख लेते हैं। तीसरे नंबर में हमें दिया गया है एक्स स्क्वायर माइनस वन और यहाँ पर x की हमें दो वैल्यूज़ दी गई हैं, एक बारी वन रखना है, एक बारी माइनस वन रखना है। तो पहले वन रख लेते हैं। ये देखिए एक्स स्क्वायर माइनस वन, पहले हम रखेंगे वन, तो x की जगह वन, तो one square minus one, one का वर्ग क्या होता है, वन ही होता है, माइनस वन। ठीक है, एक में से एक गया तो जीरो। ओके, दूसरी बार हमें क्या रखनी है वैल्यू माइनस वन, तो जहाँ x है वहाँ माइनस वन। ठीक है, तो x की जगह क्या रखेंगे, माइनस वन का वर्ग माइनस वन। ओके, तो माइनस वन का वर्ग है तो इसे हम कैसे करेंगे, माइनस वन गुणा माइनस वन, माइनस से माइनस कैंसिल, एक एकम एक, ठीक है। तो इसको हमने सॉल्व किया तो क्या आया वन और माइनस वन, फिर से एक में से एक गया तो ज़ीरो। अब देखिए जब हमने x is equal to one रखा तो भी ज़ीरो आ रहा है, जब हमने x is equal to minus one रखा तो भी हमारा ज़ीरो आ रहा है। कहने का मतलब है बहुपदी एक्स स्क्वायर माइनस वन का शून्य दोनों नंबर्स हैं, यानी कि वन भी और माइनस वन भी, ठीक है। चौथा क्वेश्चन देख लेते हैं। एक्स प्लस वन ब्रैकेट बंद और एक्स माइनस टू ब्रैकेट में है, तो इसमें भी दो वैल्यूज़ हैं, एक्स बराबर माइनस वन और टू। एक बारी माइनस वन लेंगे, एक बारी टू लेंगे, तो चलिए पहले माइनस वन ले लेते हैं। ये देखिए जहाँ x है यानी कि x minus one plus one, फिर यहाँ x तो माइनस वन माइनस टू, ठीक है। माइनस वन प्लस वन हो गया आपका ज़ीरो, क्योंकि एक में से एक जाएगा तो ज़ीरो, माइनस माइनस प्लस तो दो और एक तीन, यानी कि यहाँ माइनस तीन। अब माइनस तीन को ज़ीरो से गुणा करो तो क्या आएगा ज़ीरो, ठीक है। अब हम रखेंगे दो, जहाँ x है वहाँ दो, ये देखिए दो plus one x minus two है तो दो माइनस दो, तो दो और एक तीन, दो में से दो गया तो ज़ीरो। अब तीन को ज़ीरो से गुणा करो तो क्या आएगा ज़ीरो। तो इस तरह से ये चौथा सम भी यहाँ ख़त्म होता है और इसमें दोनों ही मान यानी कि माइनस वन और टू इस बहुपदी के शून्य हैं। मिलते हैं अगले सम के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।